लोग यहां पर बारात में सामीन होने के लिए आते हैं हैं इसमें बहुत ही अच्छी निकाले जाती हैं अब करने से यहां अब बहुत हैं ज ordinary यहां को दिलमें चैनल को सब्सक्राइब करने से सामी त्सकूल निकाला कहता है जाएगा जहां कि मैं जो आप लोग देखेंगे, वो सब कुछ यहां पर देखने को देखने को मिल रहा है, लेकिन क्या कुछ है पूरी जानकारी जो हम लेंगे, जिनके देखरेंग हम यह बनाया जा रहा है। जी मेरा नाम लक्षमन राउत हुआ आपलो यही के हैं जी देवगर के हैं हर साल मेरे गुरुजी स्री मारकंडे ज़िवारे कुटूदा जो देवगर के बहुत बड़े आर्टिस्ट हैं उनके सांगेट हैं उहीं से देखरें बच्पन से सीखते हुए आरहे हैं जो बच्पने सामिल होगे इस जाकी में इस बार पिछले साल तो मैंने दिखाय था वा मानब धैट जो सब जगह से बंब शपोट यह सब कवरें आ रहे थी यूक्रेन वाला यूद यह सब तो मानब कोई दानब बना दिया था जो मानब से बड़ा कोई दानब नहीं इस साल मैं नसा पर बनाया है जो थोटे जोटे बच्चे बहुत नसा करते हैं इसको दानप के रोप में दिखा रहे हैं अब बहुत जल्ड जो है नसा करके वह खुद मर जाते हैं और मार भी देते लुसे उसका संतुलन सही नहीं रहता है तो इसके वज़े से मैंने बच्चे को वह देवगर की वोतल और हाथ में सिक्रेट दो मुलपान करते हुए रास्ते में जाएगे इसके अलावा और इसके अलावा पांच चांड डालीन चुडेल बनाया है तो वह भी जांकि में डांस करते हुए रास्ते में जाएगी बहुत पुराना यह है बेलपत्र जंगलों से तोड़के बाबा को चुड़ाया जाता है यहां के पुछ पन्नो द्वारा यह सबसे बड़ी जांकि देवगर की सबसे बिख्यार जांकि है वह बेलपत्र तो बाबा का बहुत पस्तिरिया है तो इसलिए यहां की जितने कुझे अरिया है वह सबता में एक बाद जंगल से जिसमें वह हवन करते हुए, दस सीर रहेगा, वह अपना सीर को करते हुए. जोकी अभी तयारी चल रहा है, थोड़ा वो तभी इसने बहुत सारा काम बाकी है, जोकी अभी आपको दिखा रहे हैं. जोकी अभी बनाते हैं, यह में मुझें बनाता है, तो यह मैंने कुछ से सोच के बनाया कि यह होना चाहिए जहांके में, और हर एक साल निकलनी चाहिए, बाबा की बाराती है, तो यह के सेविलिंग होनी चाहिए. तो इस वार यह नया मुतलब है, इसके पहले ऐसा नहीं दिखाया गया था, इस वार यह नया आपने सोचा है. तो आज की ब्लोग मैंने पुरी जनगारी आपको दी, कि इस वार की जहांकी में, सीव बारात में आप क्या-क्या देखने को मिलेगा, कैसा लगा आज का ब्लोग बताईएगा जरूर कमेंट में, और सीव बारात में आप भी सामीर हुए हैं, या नहीं, या पिसामीर होने आते हैं, तो जरूर कमेंट भी बताईएगा, अच्छा लगा होगा, ब्लोग लाइक जरूर कर दीजेगा, चैनल पनी होई चलर को सब्सक्राइब कर लीजेगा, फेस्ट की बादिव से देख रहे हैं, तो फेस्ट को फोलो कर लीजेगा, चली जली मिलते हैं आप से अगले ब्लोग में, तब तक के लिए आप अपना ख्यार रखिएगा, खुश रहिएगा, हर हर महादेव